सब्सक्राइब करे हमारे चाइनल देवा इंगलिष थया स्पोकन क्लास को और बेल आइकन को भी क्लिक कर दे ताकि हमारे हर वीडियो का नोठिफिकेशन आपको मिलता रहे है हाई फ्रेंड्स sozusagen to the desk देवा इंगलिष थया स्पोकन क्लास फ्रेंड्स present perfect tense मैंने आपको पूरा पढ़ा दिया है और उसका revision class भी उसका revision video भी बना दिया है हमने और उमीद करता हूँ कि आपने देखा होगा और समझा भी होगा आची तरह से तो friends today I am going to teach you about the present perfect continuous tense okay friends तो let's start the class of the day present perfect continuous tense what is the recognition rules of the sentences from present perfect continuous tense very simple जब भी sentence के अंत में जब भी हिंदी sentence के अंत में क्रिया के बाद यानि वर्ब के बाद ता रहा है ती रही है ते रहे है तो समझ लो कि वो present perfect continuous tense का sentence है या ता ते ती भी नहीं रहेगा तो सिर्फ रहा है रही है रहे है हो और उसमें time of period means समय दिया हो कि काम कबसे हो रहा है कबसे होता रहा है तो वो present perfect continuous tense होता है ठीक है friends याद रहे कि present perfect tense में भी मैंने आपको has been और have been और since और for के बारे में बताया था और इसमें भी सेम चीज़ है has been, have been और since for ही लगेगा बट इसमें verb में ing लगता है बस फार कितना है बाकि सारा कुछ वो ऐसा ही रहेगा इसमें सिर्फ verb में ing लगेगा क्योंकि इसमें रहा है रही है, रहे है, आएगा ठीक है फ्रेंट्स तो चलिए हम एक एक करके समझते है सबसे पहले मैं इसका making formula लिख दूँ subject plus has have plus been plus object sorry, verb रहेगा verb में ing फिर प्लस since fall since and fall plus duration जो time है जैसे वह चार घंटों से पढ़ता आ रहा है वह चार घंटों से पढ़ता आ रहा है या इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि वह चार घंटों से पढ़ रहा है ता आ रहा है नहीं भी लिखेंगे तो वह चार घंटों से पढ़ रहा है तो इंगली से उनका सेम होगा कि अभी सिंस और फॉर कहा लगाना है यह आपको बताने की फिर से जुरत नहीं क्योंकि मैंने वह प्रिजेंट फॉर्फेक्टेंस वाला में जो हैंज बिन हैं और सिंस फॉर का वीडियो बनाया था उसमें सब कुछ पूरा डीटेल से बताया मैंने अगर आप नए हो तो आप मेरा ओप वीडियो देख लेना प्रिजन पर्फेक्टेंस का हैस बीन और सिंस फॉर वाला ठीक है तो यहाज बिन रीडिंग यहां पर कहले गया चार घंटों से तो फॉर फॉर आवर्स गंटा दिया है इसलिए फॉर लगेगा अगर यहीं पर बजे होता टाइम पर्फेक् शूब मैं सुप्र से खेल रहे हैं विन ओच सुभय से खेल रहे हैं तो यह बीन आ controll करुछ थे खेल रहे हैं तो यह थे खेल रहे हैं गया खेल यह थे जिए। इस 1996 का थ्यूर्स हeeee लोग शुबे से खेल रहे हैं they have been playing since morning अब है जाइब कहा लगे का वो भी आपको पताने की जुरूत निया तो basic में पुरा सम जा चुका हूं मैं और यहाँ पर सुबे से खेल रहा है खेल रहा है या खेलते आ रहा है दोनों sentence सेम होगा और दोनों की English एक ही बनाए जाएगे ठीक है अब हम बीना time के एक sentence लेते हैं वो रोता रहा है वो रोता रहा है मतलब है sentence से यह पता चलता है कि वो अभी नहीं रो रहा है वो पहले से ही रोता रहा है मतलब थोड़े दिर पहले या कुछ दिन पहले से वो रो रहा है अभी तक रो रहा है इससे यह प्रतित होता है हमारी sentence से कि वो रोता रहा है वो रोता है या रो रहा है अगर ऐसा बोलते हैं तो वो अलग चीज हो गई वो रोता रहा है, वो खेलता रहा है, मैं खाता रहा हूँ, इस तरह के संटेंसे जब आये, तो has been और have been से बनेगा, वो खेलता रहा है, वो खेलता रहा है, तो हsome है, तो has been weeping, he has been weeping, मैं गाता रहा हूँ, I have been singing, ठीके फिन्ट्स है तो यह स्थेंसेंस है स्थेंस और फार लगने का यह जो प्रिजन पर्फेक्ट गूंटिन्वस टेंश है यह बहुत ही इसी है क्योंकि इससे पहले मैंने आपको इसमें जो फ्रा इस बंआ प्रीम और शीडिया इस और फ्र लगने के लिए बता रहा मैं यह मैं पहले ही आपको पढ़ा चुका हूँ और अच्छी तरह से समझा चुका हूँ प्रिजन फर्फेक्ट टेंस में और उमीद करता हूँ कि आप समझ चुके होंगे इसलिए बार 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 बताने की जुरूत नहीं है कि हैस बीन कहा लगेगा और है बीन कहा लगेगा फोर कहा लगेगा तो यह है हमरा प्रिजन फर्फेक्ट कॉंटिन्यूस टेंस ठीक है फ्रेंट्स तो हम स्क्रीन पे कुछ और भी सिंटेंस देखते हैं और उसके दोरा और कुछ ज़्यादा समझनी के कोशिश करते हैं तो देखिए वे लोग प्लेइंग क्रिकेट फॉर सिक्स एर्स वे लोग छह सालों से क्रिकेट खेल रहे हैं यहाज बीन लर्निंग इंइग्लीश वा अंग्रेजी सिखता आ रहा है His father has been working here since 1997 उसके पिता जी यहाँ 1997 से काम कर रहे है I have been waiting for you for two hours मैं तुम्हारा दो घंटों से इंतिजार कर रहा हूँ ठीक है फ्रेंट्स तो आज के लिए इतना ही और अब तक हमारा वीडियो देखने के लिए थैंक्स, थैंक्स अलोट और धन्याबाद झालोटनी कर रहा है